पे काफ़ी दबाव जाता है, लेकिन मेरे अनुभव के अनुसार ना राजनेता ना राजनीतिक पार्टियाँ दबाव नहीं डालती है मीडिया पे, लेकिन वो अपनी मीडिया के सामने अपनी बात ज़रूर रखती है कि हमारा हमने ये किया है या हमने हमारे खिलाफ जो चीज़ जा रही है वो ये चीज़ गलत जा रही है।
पत्रकारों को वही उन्हीं नीतियों के अनुरूप काम करना पड़ता है जो संस्थान के मालिक चाहते हैं। बहुत से मालिक हैं, बहुत से संस्थानों के क्या नाम से मालिक हैं जो पत्रकारों का और पत्रकारिताओं का सम्मान भी करते हैं।
जी मनोज जी, आपसे पूछता हूँ, अभी कुछ दिनों पहले एक स्टिंग ऑपरेशन किया एक चैनल ने, जिसमें कहा गया कि जो ओपिनियन पोल्स हैं वो खरीदे जा रहे हैं। मतलब यदि कोई पॉलिटिकल पार्टी अपने हिसाब से ओपिनियन पोल करवाना चाहती है तो वो उस हिसाब से उन फिगर्स को चेंज करके बना देते हैं। ये भी एक तरह से पेड न्यूज का ही हिस्सा है, भले ही वो ओपिनियन पोल कोई दूसरी एजेंसी कर रहे हो, लेकिन वो अखबारों या टेलीविजन चैनल के माध्यम से ही वो किया जाता है। तो क्या रास्ता आपको लगता है? लखावत साहब के लिए, सुनील शर्मा जी के लिए तो बहुत आसान काम है, क्योंकि वो तो इतनी बड़ी पार्टी है जिसका हिसाब किताब बजट का मुझे पता नहीं एक लाख करोड़ है, दस हज़ार करोड़ है, पचास हज़ार करोड़ है, क्योंकि पच्चीस करोड़ पचास करोड़ रुपए पर एमपी आप खर्च कर रहे हैं, तो मुझे पता नहीं। तो ये तो बहुत आसान काम है पत्रकारों को या मीडिया हाउस को खरीदना।
सही कह रहे हैं आप कि ये पत्रकारों को खरीदना या पत्रकार तो मैं कह रहा हूँ बेसिकली कि कम खरीदे जाते हैं।
पत्रकार का मतलब पूरा मैं सिस्टम की बात कर रहा हूँ, पूरा अखबार ही समझ लीजिए, पूरा चैनल समझ लीजिए।
मीडिया हाँ सिस्टम हाँ हाँ चैनल हाँ तो खरीदे वही जाते हैं।
जी, हम चैनल में बैठे तो हम चैनल की बात करते
और उसका एक रीज़न है कि जो एक अभी एक चर्चा में यहाँ पे बात आई थी, एक रेगुलेटरी बॉडी कि विज्ञापन सबसे बड़ा जो सरकार के पास, किसी भी पार्टी के पास या राजनीतिक दल के पास हथियार होता है वो विज्ञापन होता है।
हैं। जी,
चाहे उससे उसका 20 परसेंट खर्चा निकलता हो, चाहे 30 परसेंट निकलता हो, चाहे 50 परसेंट निकलता हो। बहुत लोग, बहुत से अखबार ऐसे हैं जिनको हम जानते भी हैं कि जो कुछ नहीं निकल रहे हैं वो बल्कि उनसे दो दो सौ गुना अपने खर्चों का, मतलब सौ गुना खर्च, दस गुना खर्च, दस गुना खर्च करते हैं और सौ गुना कमाते हैं सरकार से।
सर्कुलेशन
सरकार, लेकिन इस रेगुलर, मैं वही चीज़ कह रहा हूँ,
नहीं, लेकिन ये जो है ये गला घोटने वाला भी तो एक फैसला हो सकता है, जैसे सुनील जी जिसका जिक्र कर रहे थे कि यदि आप इसको रेगुलेटरी बोर्ड बना देंगे तो फिर आप ही परेशान होंगे, आप कहेंगे देखो सरकार जो है जो सच बोल रहा है उसका गला दबा रहे हैं, उनको विज्ञापन नहीं दे रहे।
नहीं वो बात तो सही है कि आप कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि रेगुलेटरी बोर्ड होना ही चाहिए इस तरह का कि रे, रेगुलर जो चीज़ है कि भी कौन लोग, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जैसे, जैसे आज एक कोर्ट, जैसे कोर्ट का है कि अपन मान के चलते हैं कि कोर्ट के अंदर करप्शन हर जगह हो सकता है,
होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जैसा कुछ हो। अनिल जी, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी भी कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जैसी आपने बना रखी है जिसमें फॉर्मर जस्टिस हैं, लेकिन कोई सुनता है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया को?
उसके पास कोई ऐसा कानूनी नहीं है कि आपको पकड़ सके
मैं
जी
सिवाय निंदा प्रस्ताव पास करने के और ये मजबूर करने के कि इस निंदा प्रस्ताव को आप खुद अपने अखबार में छापो।
जी। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप उस जमाने की पत्रकारिता करते रहे हैं कि जब हर दिन अखबार की कॉपी विधानसभा में लहराई जाती थी और कुछ मंत्रियों के इस्तीफे आपने करवाए, कुछ मंत्रियों को छोड़ना पड़ा, कुछ बहुत हंगामे हुए, कुछ प्रदर्शन भी हुए। वो जमाना तो मुझे देखे हुए अरसा बीत गया, क्या हुआ उसको?
आप और हम दोनों भी उसी अखबार में एक साथ रहे हैं जिस अखबार के पीछे राम सिंह बिश्नोई का इस्तीफा हो गया, जिस अखबार के पीछे बहुत सारी बातें हो गई तो शिवचरण माथुर की कम मुख्यमंत्री कुर्सी चली गई, बहुत सारी बातें हुई उस जमाने में।
किसी का भी हुआ इस बहुत सारी बातें। जी जी।
वो पत्रकारिता बीते युग की बात हो गई, इसमें तो कोई बात नहीं।
तो क्या वजह है?
एक दुष्यंत कुमार का शेर था, मुझे याद आ रहा है, दुकानदार तो मेले में लुट गए यारों और तमाशबीन दुकानें लगा के बैठ गए।
जी
मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता। देखिए जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आई है वैसे वैसे पूंजी का निवेश बढ़ा है। चूंकि निवेश बढ़ा है, तनख्वाहें बहुत अच्छी हो गई। हम उस वक्त आपको ध्यान होगा कि हमने पंद्रह सौ रुपये महीने में तनख्वाह पे नौकरी शुरू की, बहुत अच्छी फोर फिगर में तनख्वाह ये कहते थे। आज लोग दस दस पंद्रह पंद्रह लाख रुपए महीना तनख्वाह ले रहे हैं। तो हम उस सुविधा भोगी युग में आ भी गए हैं, उसके बावजूद सुखी नहीं है। और पत्रकारिता का धर्म उस वक्त जब लखावत जी भी कभी पत्रकार थे, तो ये समय बदल गया है, पूरी दुनिया एक बाजारवाद के हवाले हो गई है, उसमें मीडिया भी शामिल है, मीडिया भी बाजारवाद के हवाले हो गया है।
जी।
जैसी टेक्नोलॉजी आई है, करोड़ों अरबों रुपए इन्वेस्टमेंट होता है, रेकरिंग खर्चा किसी चैनल का एक एक करोड़ से लेकर दस दस करोड़ रुपए महीने तक का है।
जी।
अगर सरकार पैसा ना दे, पॉलिटिकल पार्टी पैसा ना दे, पॉलिटिशियंस अगर उसको संबल प्रदान नहीं करें या पॉलिटिशियन का पैसा इन्वेस्ट नहीं किया हुआ हो या बड़े घराने का नहीं हो, तो चल नहीं सकते चैनल।
कमल जी कमल जी, क्या आपको लगता है ये एक्सक्यूज माफ़ कर सकता है मीडिया को कि बाजारवाद के दौड़ में है, एक चैनल को दो करोड़ रुपए, पाँच करोड़ रुपए, दस करोड़ रुपए महीने के खर्च करने पड़ते हैं? मैं जानता हूँ कि खर्च करने पड़ रहे हैं, लेकिन क्या ये एक्सक्यूज लिया जा सकता है? फिर तो कोई भी जो रिश्वत ले रहा है वो भी कह सकता है कि मेरे बच्चों की फीस इतनी जाती है, वो नहीं चल सकता।
ये तो बिल्कुल ही बिल्कुल ही मतलब मानने वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर आप इस समाज में रह रहे हैं और सबसे बड़ी नैतिकता की शिक्षा दे रहे हैं, क्योंकि किसी भी मीडिया की बात करें तो मीडिया सबसे ज़्यादा नैतिक और सबसे ज़्यादा ईमानदारी, सबसे ज़्यादा अच्छाई की बात करता है, सबसे मतलब ऐसी आइडियल सिचुएशन को लाके खड़ा करता है जिसमें कहता है कि हम किसी के साथ नहीं है, हम सच्चाई के साथ हैं।
जी जी। जी। जी।
तो जो सत्य के साथ रहने वाले लोग हैं वो कैसे असत्य की बात कह के अपने आप को कारगर कह सकते हैं?
जी, बहुत अच्छी बात सुन, सुन
उन्हें खुद को अपने आप को सत्य की कसौटी पे खड़ा खरा उतरना पड़ेगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि जो राजनीतिक दल और जो मीडिया घराने इस तरह के कॉर्पोरेट लोग मतलब जो चैनल्स चला रहे हैं या जो पेपर चला रहे हैं, उनके ऊपर भी रेगुलेटरी बोर्ड हो और उनके साथ साथ उनकी हर चीज पारदर्शी हो।
जी
आज मीडिया वाले खुद अपने ऊपर राइट टू इंफॉर्मेशन नहीं चाहते, पूरी दुनिया से सूचनाएं लेते हैं, पूरी दुनिया को सूचनाएं बताते हैं, लेकिन अपनी सूचना नहीं बताना चाहते।
जी जी।
तो ये भी अपने आप को भी जांचना पड़ेगा।
सुनील जी, आपको लगता है कि जिस सिस्टम में, इस सोसाइटी में जो जो लोग सच की नैतिकता की दुहाई देते हैं वो सब लोग गिर रहे हैं, उन पर सब पे सवाल खड़े हो रहे हैं, चाहे वो जुडिशरी हो, चाहे वो जर्नलिज्म हो, चाहे वो साधु संत हो।
नहीं नहीं, देखिए मेरी बात सुनिए, ये नहीं, मैं एक तो पहले तो मैं ना जैसे अनिल लोढ़ा साहब ने, अनिल लोढ़ा साहब ने जो बात कही ना, मैं उसमें थोड़ा सा नहीं, मैं नहीं, वैसे देखिए, वैसे तो पूरे देश के अंदर एक गिरावट आई है, इसमें कोई संदेह ही नहीं है।
पहले तो पॉलिटिकल लीडर्स भी नैतिकता की बात, क्योंकि हम लीडर्स को फॉलो करते थे पहले।
और विशेषकर अगर आप इसको नहीं, अगर इसको सोशोलॉजिकल ढंग से देखेंगे ना, तो जैसे जैसे नहीं जैसे नहीं नहीं हाँ मैं आपको बता रहा हूँ जैसे जैसे हम गांधी के युग से दूर आते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें हर फ़ील्ड के अंदर हिंदुस्तान के अंदर गिरावट दिख रही है।
लेकिन मैं इसको भी एक्सक्यूज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं हूं कि अब सब गिरावट आई है तो हमारी भी गिरावट को एक्सेप्ट कर लें। अब गांधी से राहुल गांधी के युग तक आ गए।
अच्छा अब अब रही बात आप नेक्स्ट अगर आप बात करें तो मैं थोड़ा सा एक तो अनिल लोढ़ा जी हल्का इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। क्योंकि कारण एक है अगर टेक्नोलॉजी के अंदर अगर कारण एक प्रॉब्लम होती तो आप ये देखिए न्यूयॉर्क टाइम्स भी है वाशिंगटन पोस्ट है गार्जियन है पूरी दुनिया भर में एक लॉन्ग ट्रेडिशन है दो दो सौ तीन तीन सौ साल से वो अखबार चल रहे हैं और वो बिल्कुल पुराने जमाने के बिल्कुल उस नॉर्मल टाइप वाले प्रेस से निकल के और वो उन सारी टेक्नोलॉजी वो भी आए हैं। तो वहाँ ये प्रॉब्लम नहीं है कि इंडिया में ये प्रॉब्लम
वो
ये एक्सक्यूज नहीं है।
है।
वो बिना पैसा आए तनख्वाह बांट रहे हैं क्या?
हाँ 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 नहीं, मेरी मेरी बात सुनिए साहब मेरी बात सुनिए। तो नहीं तो आप अपने रिसोर्सेज और कहीं से फेयर वे से भी आप डील कर नहीं नहीं तो मेरी बात सुनिए नहीं तो नहीं तो मेरी हाँ नहीं तो इस पर मैंने तो आपको इसलिए कहा कि
कहाँ से? कहाँ से? इस पे वर्किंग होनी चाहिए, इस पे चिंतन होना चाहिए, मैं ये कहना चाहता हूँ।
लखावत जी,
फाइनेंस कमीशन जैसा कमीशन बने। और इसके अलावा
कोई रास्ता आपको दिखता है लखावत जी आपको?
देखिए विजय जी, दो खतरे और हैं जो आपको बता दूं। आज तो आपने एक शब्द का ही उपयोग किया है।
जी,
हिंदुस्तान के एक औद्योगिक घराने ने चैनल्स की एक पूरी की पूरी सीरीज, बहुत सारे चैनल्स को खरीद लिया है। वो एक जगह से चैनल्स उनसे संचालित होते हैं, उनके अपने लाभ हैं, उनके अपने निहितार्थ हैं, उनकी अपनी नीति है और उससे चलते हैं।
चेन खरीद ली। जी, चलिए,
ये निष्पक्षता और आज़ादी और ये सब चीज़ें गौण हैं।
उन्होंने पहले लेवल पे पॉलिटिशियंस को खरीदा, अब दूसरे लेवल
एक बात, एक बात, एक
नहीं ये
पे चैनल्स को खरीदा।
बात, एक बात,
ये बहुत ज़्यादा सीरियस इशू है ये।
जी,
मेरी बात सुन लीजिए। दूसरा एक खतरा और बता दूं, भारत की दुनिया के 90 से 95% देशों में भारत की राइटर और एपी की न्यूज़ छपती है। आपके यहाँ की यूएनआई, पीटीआई की खबर नहीं छपती है।
नहीं छपती।
तीसरी बात और, हिंदुस्तान की कौन सी खबर छपनी चाहिए वो हिंदुस्तान के लोग नहीं, दुनिया के वो बड़े देश बैठ कर तय करते हैं कि हिंदुस्तान को परिदृश्य में कैसा खड़ा करना है।
जी,
अभी तो बहुत खतरे आ रहे हैं। फिर आपको एफडीआई के तहत और जो विदेशी निवेश है उसमें भारतीय पत्रकारिता के अंदर विदेशी पूंजी के निवेश को अनुमति दे दी गई है आपके नकेल रखने के लिए, ये भी मान लीजिएगा।
चलिए इस पर नकल। जी
इसलिए मैं आपसे फिर एक बात कहना चाहता हूं कि समय है, समय रहते हुए राजनीति वालों को तो विश्लेषण कर देना चाहिए, नहीं तो उनके लिए तो आत्मघाती होगा।
जी,
अखबार वाले डूबेंगे तो राजनीति वाले पत्थर की तरह साथ डूबेंगे, बच नहीं सकते, उसका असर उस पर ही होगा, वो आखिर सत्ता पे काबिज होने के तरीके होंगे।
वो भी। जी जी जी,
और दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि समय रहते हुए मेरा और तेरा तो चाहे जब निपटा लेना, ये मुझे निपटा देंगे और मैं इनको निपटा दूंगा, पर वो सारे ही मिलकर के हिंदुस्तान को निपटा देंगे।
चलिए इस पर जी,
इसलिए बहुत बड़ी चुनौती है हमारे सामने। और वो जो एक इतना बड़ा मामला आता है, अभी तो केवल मात्र हम इनको पैड न्यूज तक की आप बात कर रहे हो, उसके बाद तो सब कुछ पैड होने वाला है।
चलिए चलिए इस पर चर्चा जारी रखेंगे। बहुत बड़ी बात कही है लखावत साहब ने, और पत्रकारिता के सामने क्या बड़े खतरे हो सकते हैं और उनसे कैसे बचा जा सकता है, इस पर चर्चा करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे खास मेहमान हमारे साथ बने हुए हैं, आपका साथ बने रहना और ज़्यादा जरूरी है क्योंकि लोकतंत्र आपके साथ बचेगा। तुरंत लौटते हैं।
मीडिया की यही भूमिका है कि वो इस, इस तरह के जो सामाजिक चेतना के कार्य हैं उसमें अग्रणी भूमिका निभाए, न कि सिर्फ राजनीतिक खबरों को दिखाए और राजनीति पे फोकस रखे।
जनता की खबरें ज़्यादा से ज़्यादा आनी चाहिए, जनता से संबंधित, जनता के दुख दर्द, जनता की परेशानियाँ, वो सब ज़्यादा दिखाई जाना चाहिए, न कि और प्रोपोगंडा।
पत्रकार जो फील्ड का वर्कर है वो काम करके लाता है, उसको जनता तक पहुंचाना चाहता है, लेकिन कुछ मजबूरियाँ ऐसी बन जाती है जो पत्रकार को मतलब झकझोर कर रखती है, लेकिन निष्पक्षता है अभी भी।
अपने गिरेबां में झांकने के लिए हमने आज सवाल पूछा था कि क्या ज़्यादातर पत्रकार बिकाऊ होते हैं? चौहत्तर फीसदी लोगों ने कहा नहीं। ये बहुत अच्छी बात है, मेरे लिए तो खुशी की बात हो सकती है कि चौहत्तर फीसदी लोग अब भी ये मानते हैं, उन्हें भरोसा है पत्रकारों पर और पत्रकारिता पर कि वो बिकाऊ नहीं है और वो अच्छी खबरें दिखाते हैं। लेकिन बात करते हैं हमारे पैनल के साथ, खास पैनल जो हमारे साथ मौजूद हैं। सुनील जी, आपसे शुरू करते हैं, मैं अनिल जी पर ख़त्म करूंगा बात कि वो किस तरह से दिशा देना चाहते हैं। सुनील जी, बहुत कम वक्त है, आप मुझे बताइए कि क्या आपको लगता है चौहत्तर फीसदी लोग तो अब भी मानते हैं कि पत्रकारों की विश्वसनीयता बची हुई है?
यही सबसे बड़ी चुनौती है, यही सबसे बड़ी चुनौती है।
जी,
अगर सब लोग गलत मान रहे होते तो फिर भी उतनी बड़ी समस्या नहीं थी। सब लोग आपके बारे में मानते हैं कि ये, हाँ हाँ, ये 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 बहुत बड़ी चुनौती है।
तो ज़्यादा मुश्किल काम है।
एक वो शेख सादी ने कहा कि अगर लोग मुझे अच्छा मान रहे हैं और मैं उतना अच्छा नहीं हूँ तो मेरे सामने ज़्यादा बड़ी चुनौती है। तो निश्चित रूप से ये बहुत बड़ी चुनौती है और ये प्रश्न पूरे ढंग से एक नैतिकता नैतिकता का प्रश्न ज़्यादा है। अगर इसको आप देखें तो ये इकोनॉमिक प्रश्न कम है और नैतिकता का प्रश्न ज़्यादा है। और क्योंकि पूरे देश और पूरी जनता, पूरा राष्ट्र आप पर भरोसा करता है, इसलिए इसको बहुत चुनौती के रूप में लिया जाना चाहिए।
लेकिन ऐसा नहीं लगता कि यदि पत्रकार करप्ट नहीं होंगे तो आपका क्या होगा?
और नहीं, देखिए मेरी बात सुनिए, बात आपको इस समय समझना पड़ेगा। कांग्रेस तो उस जमाने में भी थी जब वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, नहीं देखिए, जब वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था, देखिए वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था उस जमाने में कांग्रेस थी, जब कांग्रेस की न्यूज छापने के ऊपर प्रेस जब्त कर ली जाती थी।
कांग्रेस का मतलब पॉलिटिकल लीडर्स की बात कर रहा हूं मैं, केवल कांग्रेस की बात नहीं कर। जी
मैं आपको वर्नाकुलर लॉर्ड लिटन एक प्रेस एक्ट लेके आए, हम उस जमाने में भी थे, तो वो हमारे सामने इस बारे में कोई चुनौती नहीं है।
जी
और मैं आपको फिर मैं बता देना चाहता हूँ कि ये मिसकंसेप्शन है, हमारी पार्टी बहुत ज़्यादा इस चीज़ को इस्तेमाल कभी भी नहीं कर रही है। वो एक अलग बात है कि आ, कुछ मे बी पॉसिबल, वही वाली बात है, कुछ लोग may be possible some some of the people may utilising all these things, वो प्राइवेट लेवल पे अगर कर रहे हैं, बट इसे कहीं ना कहीं इसको मैं, मैं तो मानता हूँ इसको पार्टी लाइन से ऊपर उठ के एक कॉमन प्लेटफॉर्म के ऊपर इसका डिस्कस किया जाना चाहिए, how to resolve this issue.
ji. Lakhawat जी, आपको क्या लगता है, आपने खतरों की बात की थी, उन खतरों से कैसे निपट सकते हैं?
विजय जी विजय जी मैं मैं चौहत्तर परसेंट से सहमत नहीं हूँ।
आपका अनुभव दोनों है, पत्रकारिता और राजनीति दोनों का। नहीं है।
उसका कारण यह है कि पत्रकारिता में मालिकों की संख्या ये 26 परसेंट नहीं है।
जी जी
इन मालिकों की संख्या तो 17-18 परसेंट भी नहीं है, 15 परसेंट होगी।
जी
पर ये जो 10-11 परसेंट है ना, ये वो लोग हैं जो मालिक नहीं है, फिर भी वो तय करते रहते हैं नीरा नीरा राडिया के साथ बैठ करके, ठीक है ना।
जी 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 जी
मेरा एक निवेदन करना यह है कि अब समय आ गया है कि हम इस पत्रकारिता की आज़ादी के लिए एक पूरी की पूरी स्वतंत्रता आंदोलन की तरह जंग लड़ें, वरना राजनेताओं को तो पाँच साल में आप निपटा दोगे, पर इनको कैसे निपटाओगे?
जी जी।
इनकी तो प्रसार संख्या और इनका इनका इतना बड़ा एक घराना खड़ा हो जाएगा कि उससे लड़ना आपके बस की बात नहीं होगी।
लेकिन आप ये भरोसा दिला सकते हैं कि पार्टी ऑफ़िस में बैठकर, लखावत जी एक छोटा सा छोटा सा सवाल पूछ रहा हूँ मैं, माफ़ी चाहता हूँ कि पार्टी ऑफ़िस में बैठकर डीपीआर की फ़ाइल आप तो तैयार नहीं करेंगे कि इनको विज्ञापन देना, अनिल जी की शक्ल अच्छी नहीं लगती, विजय त्रिवेदी की शक्ल अच्छी नहीं लगती।
इसलिए मेरा कहना है भी राइट टाइम है। मैं आपसे बिल्कुल, मैं आपसे बिल्कुल आपसे इस बात से सहमत हूँ कि विज्ञापन देना राजनीतिक प्रसन्नता का, राजनीतिक प्लेजर का विषय नहीं होना चाहिए।
जी।
किसी अखबार का विज्ञापन काटना नेताओं की इच्छा पर निर्भर नहीं होना चाहिए। मैं इस बात से सहमत हूँ कि जेब के आधार के ऊपर अखबार की फ्रंट पेज डेढ़ करोड़ में नहीं छपनी चाहिए और नीचे एडीवी छोटा सा नहीं होना चाहिए। और पत्रकार जब बैठकर डाइस पे कहता मैं इसको नहीं छापूँगा तो कहते हैं कल सुबह और अखबार ढूंढ लेना।
जी मनोज जी।
तो मुझे बहुत बड़ी लड़ाई है और मैं इस बात से सहमत हूँ।
जी। मनोज जी, आप पत्रकार भी हैं, संपादक भी हैं और सब कुछ व्यवस्था भी देख रहे हैं, तो सारे सवाल लखावत जी ने आपके लिए रखे।
नहीं, सवाल तो है, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि जो अनिल जी ने कहा कि मजबूरी है कि इतना अखबार को चलाना कोई आसान काम नहीं है, किसी चैनल को चलाना आसान काम नहीं है, फंड जुटाना और सारी व्यवस्था करना।
जी।
लेकिन इशू यही है कि ऐसा क्या सिस्टम बनाया जाए जिससे ये सारी चीज़ें चलती रहें और जो
आप कोई राय दे सकते हैं? छोटी सी राय मुझे चाहिए।
मैंने तो वही बताया कि एक रेगुलेटरी सिस्टम होना चाहिए भाई किसका कितना खर्चा है उसके अकॉर्डिंग उसकी परसेंटेज या उसको दिया।
रेगुलेटरी सिस्टम से हो सकता है बातचीत किया जाए। कमल जी, आपको कोई रास्ता दिखाई देता है? आप बहुत बारीकी से देखते रहे हैं दोनों के रिश्तों को, पत्रकारों और राजनेताओं के।
मुझे ऐसा लगता है कि एक तो सही बात है कि जहाँ पर आप पैसे का लेन देन रखेंगे कि एक व्यक्ति पैसा देगा और एक व्यक्ति लेगा, तो जो देने वाला है वो वो अपना फ़ायदा सोचेगा।
जी। वो अपना फायदा सोचेगा। जी।
तो आप तय करके चलो कि अगर सब, अगर राजनीतिक दल, अगर सरकारें एडवर्टीजमेंट के नाम पर न्यूज़पेपर और मीडिया तंत्र को पैसा देती है तो डेफिनेटली ये
लेकिन इलेक्शन के दौरान जो करोड़ों करोड़ रुपए ब्लैक मनी के तौर पे सामने आ रहा है वो तो एडवर्टीजमेंट नहीं है ना, वो कहाँ जा रहा है पैसा?
मतलब ये सारे वो भी तरीके हैं, वो एडवर्टीजमेंट नहीं है लेकिन वो सीधा सीधा आपको दिया गया पैसा भी है।
जी। जी।
लेकिन अब इसमें सबसे बड़ी बात यह आती है कि पहला तो यह है कि जब ये इलेक्शन तो एक समय सीमा है, लेकिन इलेक्शन के बाद पूरे समय निरंतर जहाँ पर सरकार को वॉच करना है, मीडिया को सही सही बातें जाके बतानी है, इसके लिए एक सबसे बढ़िया तरीका जो मुझे लगता है, it's like my personal opinion that कि सरकार अपनी तरफ से अपना मीडिया तंत्र चलाए, एक पैसा ना दे और सारे लोगों के घर में अपना अखबार भेजे, और जिसमें वो उसका
जी। उस समय भी वो एडवर्टीजमेंट के थ्रू कंट्रोल होती है। ji. जी।
ये
एक सिस्टम,
तो वो तो फिर फिर फिर, फिर तो कोई मतलब
तो प्रावदा जैसा हो जाएगा प्रावदा इतनी नहीं नहीं
नहीं नहीं, जिसमें एक सिस्टम होगा, जिसकी एक
जी, फिर तो
इससे डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी।
नहीं नहीं
नहीं नहीं ये
डेमोक्रेसी का सिस्टम ही नहीं होगा ना।
नहीं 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 मैं आपसे कह रहा हूं उसके, नहीं नहीं मैं आपसे मैं आपसे
तो आप कम्युनिस्ट ये तो रूस वाली बात कर दी आपने। वहाँ एक जमाने इतरतास और प्रावदा जैसे अखबार छपते थे।
no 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 I am I am saying like we can have the like सिस्टम, इससे पेपर खत्म नहीं हो रहे,
अनिल जी आखिरी बात आपसे पूछ रहा हूं, वक्त मेरे पास बहुत जी।
नहीं देखिए डेमोक्रेसी का एसेंस अगर आप प्रेस को इस ढंग से अगर आप कर
बाकी पेपर चलेंगे।
नहीं, वो तो चल ही रहा है ना, टेलीविज़न चल ही रहा है,
देंगे नहीं नहीं वो नहीं
नहीं, दूरदर्शन चल रहा है, सही बात है, सही बात है,
दूरदर्शन चलता है, आकाशवाणी चलता है, तो वो तो एक ही बात है, उससे कोई फ़र्क नहीं
नहीं
दूरदर्शन जब चल रहा है,
पड़ रहा, लेकिन उसकी विश्वसनीयता खत्म है।
अभी चाइना शिनुआ चल नहीं चाइना में शिनुआ चलता है, जैसे चाइना के अंदर शिनुआ अखबार सब जगह जाता है तो वो तो डेमोक्रेसी खत्म हो जाएगी
अनिल जी, वक्त नहीं है मेरे पास, आपसे आखिरी बात पूछना चाहता हूँ,
नहीं नहीं नहीं,
उससे तो।
क्या आपको उम्मीद बची हुई है?
डेमोक्रेसी खत्म नहीं होगी जहां पर आपको रास्ता हो कि आप पैसा बांट रहे हो तो फिर दिक्कत है।
देखिए
जी अनिल जी, आखिरी बात आपसे पूछ रहा हूँ।
देखिए निश्चित तौर पर
देखिए, पहली बात तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आप मेरे निमंत्रण पर आप आए, आपने ये हिम्मत दिखाई। वैसे तो मैं आपको हमेशा ही हिम्मत वाला मानता हूँ, मनोज जी को भी खासतौर से, और आपको भी, क्योंकि मुझे आज दिन भर बहुत तकलीफ हुई कि मैंने बहुत सारे अपने वरिष्ठ पत्रकार मित्रों को आमंत्रित किया इस बहस के लिए, और ज़्यादातर ने साफ मना कर दिया पहली बार में, कुछ ने पहले हाँ किया और उसके बाद नहीं आए। पहले तो इसका जवाब मैं आपसे चाहता हूँ,
देखिए हमको जब हम हाथ में आईना लेके दूसरों को चेहरा दिखाते रहते हैं तो कभी-कभी खुद अपना चेहरा भी हमें देखना चाहिए और बचना नहीं चाहिए।
तब तो अच्छा लगता। जी जी
कोई अगर अपना चेहरा देखने से बचता है तो वो पतन की तरफ उन्मुख हो जाता है, मेरा मानना ये है।
जी जी
इसलिए आत्मविश्लेषण उन्नति के लिए, पतन में गिरने से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है।
चलिए जी
हम आत्मविश्लेषण करने बैठे हैं, दो मेहमान साथ में, लेकिन ये भी मीडिया फ्रेंडली लोग हैं, इनके सामने और जनता के सामने बैठे हैं, जनता की अदालत में। कोई स्वीकार करने में गलत मैं, मैं, मैं नहीं महसूस करता। हम जनता बहुत सी बातें जानती है और जो बातें जानती है उनको अगर हम यहाँ मंच से कह भी देंगे तो, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और नहीं कहेंगे तो भी वो तो हंसेंगे ही बैठ के कि ये देखो कैसा बन रहा है यहाँ आकर के।
तो भी जी।
इसलिए ऐसे बनने से कोई फ़ायदा नहीं है।
जी।
मैं आपसे दो तीन बातें कहना चाहता हूँ। अगर हम मीडिया को अपना पहरेदार समझते हैं लोकतंत्र का, तो मीडिया को सरकारी तौर पर कुछ चीज़ों से बचाएं।
जी। जी।
उदाहरण के लिए बताता हूं, टीवी चैनल को जो भी विज्ञापन देगा उस पर बारह पॉइंट छह परसेंट सर्विस टैक्स लगेगा।
जी।
क्या हम न्यूज चैनल को सर्विस टैक्स से मुक्त नहीं कर सकते?
जी।
अखबार में नहीं लग रहा है, अखबार के विज्ञापन पर सर्विस टैक्स नहीं है, टीवी चैनल के विज्ञापन सर्विस टैक्स है।
जी। जी।
कोई न्यूज एजेंसी अगर हमको न्यूज फीड कर रही है, वीडियो विजुअल भेज रही है, उस पर सर्विस टैक्स है बारह पॉइंट छह परसेंट।
उस पर जी।
कोई हमें मकान किराए पे दे रहा है, उस पर सर्विस टैक्स है। हमने हर चीज पर जो मीडिया से जुड़ी हुई है उस पर सर्विस टैक्स लगा रखा है।
जी।
जैसे कई चीजों को नेगेटिव सूची में डाला, क्या न्यूज, न्यूज इंडस्ट्री को हम वहां तो कहते हैं बिजनेस है, वहां तो हम ये कहते हैं बिजनेस है, सरकार कहती है, पार्टियां कहती है बिजनेस है।
जी।
जब बिजनेस है तो बिजनेस की तरह चलने तो फिर नफा नुकसान देखेंगे लोग।
जी। फिर तो नफा नुकसान देखने।
और अगर आप उसको समाज का प्रहरी मानते हैं तो उसको वो सम्मान दो। पहले न्यूज प्रिंट मिलता था सरकार की तरफ से अनुदान के साथ, अब क्यों नहीं मिलता अनुदान के साथ?
हम्म।
जब आप दुनिया भर में तमाम पैसा बांट रहे हो जगह जगह, नरेगा के तहत फलानी चीज है, लोकतंत्र का अगर पहरेदार बनाना चाहते हो ईमानदारी से इसको, तो इसको कमजोर मत करो, इसको भूखा मत रखो।
चलिए।
फिर देखो आपकी पहले की तरह और आगे बढ़ के काम कर, अभी भी कर रहे हैं लोग। ये जितनी स्टोरी दिखती है तमाम तरह की बाहर सामने आती है, हम तो तरुण तेजपाल को हम ही दिखा रहे हैं ना, कोई दूसरा थोड़ी उसको लेके आया है, हमने हिम्मत दिखाई है।
चलिए चलिए जी।
तो
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आप सब लोगों ने इस बहस में हिस्सा लिया और मेरा ज्ञानवर्धन किया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हम चाहते हैं कि अच्छी पत्रकारिता हो, और जैसा आपने विश्वास जताया छिहत्तर फीसदी लोगों ने, मैं उससे बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि लोग अभी हम पर भरोसा करते हैं। और जैसे सुनील जी ने कहा कि वो एक बड़ी चुनौती है, तो हम उस चुनौती को स्वीकार करके अच्छा बनने की, खरा उतरने की कोशिश करेंगे। और आईना आप दिखाते रहिए अगर हम नहीं देखना चाहते तो।
आज के लिए इतना ही, कल फिर हाजिर होंगे नए मेहमानों और नए मुद्दों के साथ। तब तक के लिए खुश रखिए, खुश रहिए।